आज दोस्तों यार ठंड काफी लग रही है, मुझे लग रहा है बारश हो रही है, बाहर चल के देखते हैं बाहर आकर देखता हूं तो सच मुच बारश हो रही होती है और बारश को देख मन में खयाल आता है कि अब थेयटर कैसे जाओंगा और इस मौसम में टहल के आने के बाद बिस्किट एक साथ दूद खाता हूँ और फिर थेटर के लिए निकल लेता हूँ और बारिश भी बंद हो चुकी और इस मौसम का मज़ा लेते हुए हम लोग पहुंच जाते हैं थेटर और फिर पहुंच कर पता चलता है कि हम लोग 40 मिनट लेटा और 40-40 पुशब तीनों लोगों को लगानी पड़ती है उसके बाद मुझे स्क्रिप्ट मिलती है मैं अपने डायलोग याद करता हूँ तो सारी तयारियां और हाइनस चमबंटोर्ट यादर्स के हिसाब से हो गई है ब्रेक टाइम में मैं और चमेली चल देते हैं सभी के लिए छोले गुल्चे लाने के लिए उससे पहले चमेली की लाई हुई भिंडी के साथ रोटी पीते हैं और निकल लेते हैं छोले कुल्चे लेने के लिए भाईया की दुकान पे पहुंचकर पंदा लोगों के लिए छोले कुल्चे पैक कराते हैं और सामने आंटी ने स्कूटी गलत खड़ी करते इसलिए अंकल जी लड़ जाते हैं शोले कुल्चे पैक कराने के बाद हम लोग चल देते हैं दाल मखनी को पैक कराने के लिए दाल मखनी पैक कराके हम पहुंच जाते हैं चाय की दुकान पर चाय पैक कराते हैं और आजाते हैं